Very good morning dear aspirants, welcome to Adda247. This is your mentor Saurabh Singh. I hope आप सभी बहुत अच्छे हैं और आपकी प्रिपरेशन भी अच्छी चल रही है। इसी बात के साथ शुरू कर रहा हूं मैं आज का सेशन, जिसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं blood relation और उसके अंतर्गत हम लोग बात करने वाले हैं coded blood relation का, जो आपकी स्क्रीन पे साफ-साफ तौर पे नजर आ रहा होगा। इन सभी चीज़ों को लेके आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे बिल्कुल रिक्वेस्ट करूंगा, एक बार जल्दी से कंफर्म कीजिए कि मैं आपको विजिबल और ऑडिबल हूं, ताकि मैं बहुत कंफर्टेबली आपको इस सेशन में आगे लेके चल सकूं और बहुत बेहतरीन कॉन्सेप्ट्स डिस्कस कर पाऊं। यस, जल्दी से please be quick, reply whether I'm audible, visible, I'm fine from my side, so that I can move forward and I can discuss the things. Yes, चलो फटाफट। Okay, जय महादेव सर जी, जय महादेव। ओके ठीक है। Good morning, good morning Pooja, good morning Lakshmi, Chetan, Rakshit, everything is fine? Okay okay ठीक है। नहीं, अभी तक इंग्लिश क्लास शायद चल रही थी तो मैं थोड़ा सा देख रहा था उधर, तो ठीक है, कोई बात नहीं है। <laughs> ओके, सो आइडिया तो लग ही गया होगा कि करने क्या वाले हैं। आज हम लोग कोहराम मचाने वाले हैं। मतलब कोहराम समझते हैं ना, कोहराम का मतलब होता है कि मतलब धून के रख देना, समझ रहे हैं, फायरिंग कर देंगे बिल्कुल। क्योंकि मसला क्या है कि आज हम लोग चर्चा में हमारे जो शामिल है वो है चैप्टर blood relation, और ऑफकोर्स इसे हमारा इसका डे थ्री चल रहा है। इससे पहले हमने पजल फॉर्म ऑफ क्वेश्चंस पे चर्चा करी है और उनके बेहतरीन सवालों से मिला हम हम लोगों ने मिले हैं और मिलने के बाद सीखा कि how to answer the question. और उसके बाद हम लोग आज जो टारगेट कर रहे हैं वो coded blood relation पर टारगेट करेंगे और इसको ही बर्बाद करके ही जाएंगे। ठीक है, चलिए। सो आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले जो हम बात करते हैं कि भाई जो वर्ड्स होते हैं जो आपको इंस्पायर कर सकते हैं वो आपकी स्क्रीन पर नजर आ रही होगी। बहुत बेहतरीन शब्द लिखा गया, लिखा गया कि success is never owned, it is only rented and the rent is due every day. मतलब साफ है पूरी जो इस बात को, अगर हम इस बात को थोड़ा सा हम आपको एक्सप्लेन करना चाहें तो क्या कहेंगे, कहेंगे ये कि आप जो सक्सेस होता है ना वो कभी भी किसी के द्वारा ओन नहीं किया जाता है, वो रेंटेड है ऑफ कोर्स। मतलब कि उसका कहीं ना कहीं आपको इसका पूरा भावार्थ जो है मसला ये है कि आपको डेली मेहनत करना पड़ेगा, तब जाके आप जो है हर दिन कुछ ना कुछ पॉजिटिव आउटपुट निकाल पाओगे हर दिन का। ठीक है, चलिए, so let's move forward towards the, ठीक है, Sonali Sharma is saying sir you are visible audible too and मैंने फीस भी जमा कर दी है। बहुत बढ़िया, एग्जैक्टली आज भी उड़ाएंगे अपन। चलिए तो फटाफट दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजिए, जो दो जो बच्चे रेगुलर हैं क्लास में ऑफ कोर्स उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जल्दी से दोस्त इस सेशन को शेयर कर दीजिए ताकि बाकी के और भी दोस्त आपके जुड़ जाए। मुझे यहाँ पे थोड़ा सा अच्छा खासा फिगर नजर आने लगे, मतलब कि नंबर ऑफ वैल्यू जो अच्छा अच्छा नजर आने लगे, फिर और मजा आता है लिटरली। चलिए, बिकॉज आपको दिख रहा होगा कि हम लोग किस लेवल पे काम करते हैं इस सेशन में। जब मिलते हैं आप ग्यारह बजे तो अलग ही लेवल पे काम कर रहे होते हैं हम लोग, उसके लिए मेहनत लगता है और मेहनत लगता है तो मुझे आपसे बस इतना ही रिक्वेस्ट करना होगा कि please do share the session with friends and चलिए आगे बढ़ते हैं। सो, आज का एजेंडा सब बहुत सिंपल है। आज का एजेंडा क्या है? आज का एजेंडा है कि हम लोग बेसिक अप्रोच पे डिस्कशन करेंगे। किसके बेसिक अप्रोच पे और ट्रिक्स पे बात करने वाले हैं। coded blood relation के बेसिक अप्रोच और उसके सवालों पे चर्चा होगी, मतलब कैसे डिस्कस करना है उसके सवालों को। ठीक है, ठीक है, नेक्स्ट। और उसके बाद पहले हम लोग बेसिक अप्रोच और ट्रिक्स सीख लेंगे, उसके बाद बात करेंगे हम लोग किस पे, क्वेश्चंस पे, जो कि बहुत बेहतरीन होगा, बहुत मजा आने वाला है। ठीक है, चलिए। <laughs> Okay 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 okay, ठीक है, ठीक है, ओके, वेरी नाइस। सो, अभी तक हमने टाइप्स ऑफ अगर क्वेश्चन की बात करें जो हमारे blood relation में मिला करते हैं, उस टाइप्स ऑफ क्वेश्चन के अंतर्गत हमारे पास पजल फॉर्म आते हैं जो हमने डिस्कस कर लिया है। इसमें थोड़ी बहुत बात हम लोग और भी करने वाले हैं, ठीक है। आ, नहीं, कहीं ऐसा नहीं कि पजल फॉर्म खत्म हो चुका है, ऑफकोर्स कुछ ना कुछ दो चार सवाल और मैं डिस्कस करूंगा, लेकिन अभी थोड़ा रुक रुक दिया हूं, आप प्रैक्टिस करो उसमें। तो ये हमारा, इसको मैंने ग्रीन कर दिया, दैट मीन्स कि हमारी तरफ से हो चुका है, थोड़ा बहुत बात है वो आगे कर लेंगे हम लोग। और दूसरा जो हुआ कोडिंग फॉर्म, जिस पे चर्चा आज हमारी होने वाली है कोडिंग फॉर्म पे, ठीक है। इंडिकेटिंग फॉर्म थोड़ा बहुत आता है, इंडिकेटिंग फॉर्म जो हम डिस्कस कर रहे होंगे उसी में हम लोग साथ में थोड़ा पजल फॉर्म भी और डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। चलिए, ओके, लेट्स मूव फॉरवर्ड. मैंने कल भी रिपीट किया था इस बात को, मैंने परसों ही बताया था आपको कि भाई ये जो पॉइंट्स मैंने यहाँ लिखा है इसको इसी क्रम में सवालों में इंप्लीमेंट करने की आवश्यकता है, चाहे वो आप सॉल्व कर रहे हो पजल फॉर्म का क्वेश्चन, या फिर आप सॉल्व कर रहे हो इंडिकेटिंग फॉर्म का क्वेश्चन, या फिर आप सॉल्व कर रहे हो कोडेड फॉर्म का क्वेश्चन। आपको इस अप्रोच को हमेशा ध्यान रखना है। किस अप्रोच का? कि जब आप चैप्टर ऑफ blood relation की चर्चा में हो तो इस बात का ख्याल रखिएगा कि सबसे मेजर की पॉइंट जो आपके होंगे वो होंगे जेंडर डिफरेंशिएशन, और दूसरा जो मेजर पॉइंट होगा वो है जनरेशन गैप। और इन दोनों ही पॉइंट्स को इसी क्रम में सवालों में इंप्लीमेंट कीजिएगा तो रिजल्ट जो होगा वो बहुत तेजी से आपके सामने आएगा और बहुत एक्यूरेट रिजल्ट आएगा। मतलब दो चीजें होंगी, एक तो भाई आपकी एक्यूरेसी बहुत बढ़िया रहेगी, साथ ही साथ आपकी रफ्तार बहुत बढ़ जाएगी बाकी लोगों के रेस्पेक्ट में। तो ये दोनों ही काम को बहुत ध्यान से अपनाइएगा प्लीज, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। So let's move forward towards the बेहतरीन ट्रिक, मतलब कि ऐसा ट्रिक जो शायद आपको मजा आ जाएगा, जिसका जिसका इस्तेमाल हम लोग करने वाले हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट है जिसका हम इस्तेमाल करेंगे जब हम सवाल सॉल्व कर रहे होंगे। अभी मैं सवाल इसको आप अभी मैं बताऊंगा तो आप शायद इसको अच्छे से पचा नहीं पाएंगे, डाइजेस्ट नहीं कर पाएंगे, लेकिन जब सवाल पे डिस्कस करूंगा, पहला सवाल जब मैं डिस्कस सॉल्व कर रहा हूं तो उसको बहुत ध्यान से देखना कि इस ट्रिक को मैं कैसे इंप्लीमेंट कर रहा हूं, फिर वापस आके इस ट्रिक को समझाऊंगा कि क्या है। फिलहाल मैं पढ़ के दिखाता हूं कि आखिर इस ट्रिक का मतलब क्या है। लिखा गया है, if a symbol denotes same generation will try to use zero, ठीक है। If a symbol symbol denotes generation above relation will use plus one, if a symbol denotes generation below relation will try to use minus one. ये तीन तीन चीजें हम रखेंगे यहाँ पे, ठीक है, लेकिन इसका इस्तेमाल कैसे करना है वो सवाल पे हम सीखेंगे, और सिर्फ एक सवाल पे इंप्लीमेंट करके कुछ नहीं होने वाला है, तो बहुत सारे सवाल पे हम चर्चा करेंगे। बिकॉज इन, इस, इस जो हमने ट्रिक बताया अभी आपको, ये ट्रिक जो नजर आ रही है आपको, ये सभी तीनों बातें, इन तीनों बातों को इंप्लीमेंट करना और भी कुछ अहम मुद्दे हैं जिसमें हमें जिसका ख्याल रखना पड़ेगा, तभी जाके ये ट्रिक जो है आप सक्सेसफुली इस्तेमाल कर सकते हो सवालों पर। ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। So let's talk about the question. पहला सवाल आपके स्क्रीन पे आने वाला है, आप चाहो तो उसे कोशिश भी कर सकते हो सॉल्व करने की, अगर नहीं चाहो तो मत करो, कोई आपत्ति नहीं मुझे फिलहाल। लेकिन हाँ ये है कि uh, हम्म ठीक है, चलो पहला सवाल आपके स्क्रीन पे आ चुका है। हमेशा coded blood relation के सवाल, जब भी कोडेड वर्ड जुड़ जाता है, चाहे वो हम कोडेड डायरेक्शन डिस्टेंस की बात करें, हम चाहे वो coded blood relation की बात करें, या फिर हम बात करें कोडेड इनइक्वलिटी की बात करें, जब भी कोडेड टर्म आपके साथ जुड़ जाता है आपके किसी भी सब टॉपिक में, या फिर कह सकते हैं कि आपके लेक्चर किसी भी चैप्टर में, तो उसमें इंस्ट्रक्शन देना अनिवार्य होता है एग्जामिनर्स के लिए। मतलब एग्जामिनर हमेशा आपको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ इंस्ट्रक्शन जरूर देगा कि भाई मैं किस तहत कोड कर रहा हूं, वो कोड करने का जो तरीका होगा वो आपको बता देगा कि भाई मैं ऐसे ऐसे कोड कर रहा हूं। ठीक है, now so the thing is कि now what we need to do, how to how we need to fetch this type of instruction and how to solve this type of question. I have written the question in both the languages, so this time कोई भी हिंदी वाला बच्चा नहीं बोल सकता कि सर हिंदी में मैं, मैं लास्ट सेशन में भी रखा था, मैं सारे सवालों को हिंदी में कर दिया हूं। मैंने पहले ही कहा था वर्बल रीजनिंग में एंटर करते ही मैं सवालों को हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही कर दूंगा, टेंशन बिल्कुल मत लो। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलो I hope that is clear. चलिए आगे बढ़ते हैं। नाउ बहुत बेहतरीन बात बताने जा रहा हूं, तो प्लीज बहुत ध्यान से सुनना और बिल्कुल आंखें जमाए रखना स्क्रीन पे, और जब तक सारे सवाल खत्म नहीं होते हैं तब तक आंखें मत हटाना, बिकॉज बहुत सारी छोटी छोटी मगर मोटी बातें इसमें ऐसी होंगी जिसमें कि कहीं ना कहीं आपको अगर भूल चूक हो गया तो गड़बड़ हो जाएगा सारा। ठीक है, आइए आपकी तरफ से आंसर आना शुरू हो गया, लेकिन इतना समय लगाना, अब ये इतना समय नहीं लगना चाहिए। मैं कह रहा हूं कि इस सवाल को आंसर करने के लिए सबसे पहली बात दो दो बातें। एक तो हम लोग पेन का इस्तेमाल नहीं करेंगे, पेन का यूज नहीं करेंगे। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट की पांच से दस सेकंड लगना चाहिए एक सवाल में, बस इससे अधिक सेकंड नहीं लगना चाहिए। पांच से दस सेकंड का खेल है ये सवाल, बस ये दो बातें हमें अचीव करनी है, इन दो बातों को हमें अपनाना है, लेकिन इससे पहले हमें बहुत ध्यान सुनते रहना पड़ेगा आपको। ठीक है, सुनते रहिएगा बिल्कुल। ठीक है, अभी सिखाते समय पेन का इस्तेमाल तो मैं करूंगा, तो टेंशन मत लेना। आइए, सो इंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है ए हैश बी, इसका मतलब बताया गया A is the father of B. फिलहाल इंस्ट्रक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में है, आगे चल के इंस्ट्रक्शन जो है वो बैकवर्ड डायरेक्शन में भी होंगे, मतलब कि रिवर्स Coded inequality, sorry reverse coded blood relation भी हम डिस्कस करने वाले हैं आगे। ए डॉलर बी का मतलब बताया गया है A is the mother of B. Hindi में पढ़ने वाले बच्चे यहाँ पढ़ सकते हैं, ए बी की माँ है। ए परसेंटेज बी का मतलब बताया गया A is the brother of B, और ए एट द रेट बी का मतलब बताया गया A is the sister of B. ये चार इस सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन गिवन है। आगे बढ़ते हैं, आगे हमारे पास सवाल पूछा गया, बताइए कि how P is related to Q. ये बताइए कि भाई पी जो है वो क्यू से कैसे संबंधित है, ये सवाल पूछा गया। पी क्यू से, से कैसे संबंधित है, पी कैसे? तो पहला एलिमेंट मैंने कल के सेशन में आपको बताया था कि हमेशा ध्यान रखना है कि फर्स्ट एलिमेंट जो होगा वो फर्स्ट एलिमेंट जो होगा वो क्या कहलाएगा। Always always remember that we need to concentrate on the first element, right? So first element second element से कैसे रिलेटेड होगा, ये सवाल पूछा गया। That means we need to concentrate on P. पहली बात, पहली बात जो हमें दिमाग में रखनी है वो पहली बात रखनी है कि भाई पी क्या कहलाएगा, किसके रिलेशन में पी और क्यू के बारे में बात पूछा जा रहा है। हमने जो की पॉइंट्स की बातें करी है, की पॉइंट्स में दो बातें सीखी हैं भाई। सबसे पहले अपन जेंडर डिफाइन करेंगे, किसका जेंडर डिफाइन करेंगे, जो टारगेट होगा। टारगेट कौन है यहाँ पे, पी है, तो पी का जेंडर डिफाइन होना चाहिए, क्यू का हो या ना हो मतलब नहीं होगा हमारे लिए। सेकंड एलिमेंट का जेंडर डिफाइन होता है या नहीं होता है ये हमारे लिए फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन हमारे प्राइमरी जो हमारा पहला एलिमेंट होगा उसका जेंडर डिफाइन होना चाहिए। This is the very important point you need to keep in your mind, always remember this. पहला एलिमेंट कौन है यहाँ पे भाई, पी है। नाउ पी क्यू से कैसे संबंधित है ये मैं बताना है, तो पी के जेंडर क्या है यहां पे देखेंगे। हमें पी यहां पे नजर आ रहा है इस एक्सप्रेशन में, इसका मतलब है कि इससे पहले वाली जो सारी बातें इसको पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। इससे पहले वाले किसी भी इंस्ट्रक्शन को, इससे पहले वाले एक्सप्रेशन में किसी भी एलिमेंट को, किसी भी सिंबल को डिकोड करने का कोई मतलब नहीं बनता। हम क्या करने वाले हैं, सीधा हम पी पे हमला करेंगे। पी क्या है संबंधित, तो पी की जेंडर क्या होगी वो डिफाइन करेंगे सबसे पहले। सबसे पहली बात है कि हम यहाँ पे जेंडर डिफाइन करेंगे। और पी डॉलर क्यू एल का मतलब क्या बताया गया है भाई, पी ए डॉलर बी का मतलब बताया गया A is the mother of B. That means कि पी जो है वो जाहिर सी बात है कि पी एक फीमेल है, तो यहाँ पे पी जो हो गई फीमेल हो गई। और जैसे ही पी फीमेल हुई तो ग्रैंडफादर आंसर तो नहीं हो पाएगा। जैसे ही पी फीमेल हुई answer can not be grandfather. Now we have we do have four rest choices, एक तो मदर, दूसरा ग्रैंड मदर, तीसरा सी एंड डी, चौथा नन ऑफ दिस. बेहतरीन सवाल, पहले सवाल के तौर पर देखा जाए तो ये सवाल बेहतरीन है, बहुत कुछ सिखाएगा, बिकॉज मैंने सी एंड डी भी इंक्लूड कर रखा है, मैंने नन ऑफ दिस भी रखा हुआ है, और दो हमने परफेक्ट आंसर वहां रखे हुए हैं। आगे देखते हैं, पी से क्यू की बात करनी है। यहाँ पे डॉलर किसको इंडिकेट कर रहा था, डॉलर इंडिकेट कर रहा है मदर को। मदर कहां होती है भाई, हमसे एक जनरेशन ऊपर होती है। दैट मींस कि हमसे अगर मान लो हम यहाँ पे एक्स ये हम हैं तो हमसे एक वर्टिकल ऊपर होंगी हमारी मदर। बात समझिएगा, मतलब कि प्लस वन करेंगे हम यहाँ पे, क्या करेंगे इसको हम प्लस वन का जामा पहना देंगे। आगे बढ़ते हैं, आगे बोल रहा है हैश। हैश का मतलब क्या है, हैश का मतलब है फादर। फादर का मतलब क्या होता है, एक जनरेशन ऊपर। दैट मींस कि हैश जो है वो भी क्या इंडिकेट कर रहा है, एक जनरेशन ऊपर का रिलेशन जाहिर कर रहा है, मतलब कि वहां भी प्लस वन लगा देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा plus one. Now we can see that output is plus two. That means हम दोनों को जोड़ देंगे, दोनों को जोड़ने के बाद यहाँ आउटपुट क्या मिल रहा है, प्लस टू मिल रहा है। दैट मेक्स सेंस कि पी से क्यू तक में जो जनरेशन गैप है वो कितना मिल रहा है, दो का मिल रहा है, और हमारे पास जो ऑप्शन नजर आ रहा है वो मदर जो है वो कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी।
So without drawing the family tree, we can answer the question. Without drawing the family tree, we can answer the question, but we need to be a bit technical, we need to be a bit, uh, no, concentrated here. मतलब कि सवाल को थोड़ा अच्छे से ऑब्जर्व करना पड़ेगा, सवाल में थोड़ा कॉन्सेंट्रेटेड रहना पड़ेगा, सवाल को थोड़ा सा अच्छे से, uh, जो हमने अभी तरीका बताया इस तरीके को इस्तेमाल करने आना चाहिए आपको। मतलब कि मैंने सबसे पहली बात जो बताई आपको वो बताई कि भाई gender definition is the most important part of the, the this type of questions. मतलब कि सबसे इंपॉर्टेंट काम अगर कोई कहेगा कि भाई इस सवाल में क्या होता है तो gender definition, because most of the question examiner को भी ये मालूम होता है कि भाई बच्चे बैल होते हैं, वो सवाल देखने में सबसे पहले फैमिली ट्री ड्रॉ करना शुरू कर देंगे बिकॉज चैप्टर क्या है, Blood Relation. लेकिन आप उन बैल बच्चों से आपको अलग होना है, उन बैल बच्चों से अलग होने के लिए आपको थोड़ा सा स्मार्ट बुद्धि लगाना है। जब Blood Relation है तो जाहिर सी बात है यार कहीं ना कहीं जेंडर यहाँ पे सबसे बड़ी प्राथमिकता बनेगी, और जैसे ही जेंडर प्राथमिकता बनेगी तो हम सवाल के जरिए, सवाल के टारगेट के हिसाब से हम फाइंड करेंगे कि सवाल का टारगेट जिसके बारे में पूछा जा रहा है उसकी जेंडर क्या है, उसके हिसाब से कुछ ऑप्शन हम यहाँ पे, उसके हिसाब से कुछ ऑप्शन यहाँ पे हम कैंसिल कर देंगे, उसके, उसके हिसाब से क्या होगा, हम एक्यूरेसी की तरफ मूव कर जाएंगे, हमारा काम अपने आप, हम अपने काम को यहाँ पे कम कर लेंगे। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सो, uh, विधाता इज कह रही हैं सर, विधाता कह रही हैं सर क्या आप सिर्फ रीजनिंग पढ़ाते हो? <laughs> देखो मसला यह है कि एक इंसान हर चीज का मास्टर नहीं हो सकता, सिंपल सी बात है। मास्टर इंसान एक ही चीज में हो सकता है, जो आप, जिसमें आपको बहुत, जिससे बहुत प्यार है, जिससे बहुत मोहब्बत है, जिसमें आपको मजा आता है जो काम करने में, उसमें आप मास्टर हो सकते हो। ड्यूटी करके आप मास्टर नहीं बन सकते। मतलब आपको आप, आप जैसे आप कह रहे हो ना सर मजा आ रहा है, मतलब तो ये जो मजा है ना वो मैं अगर ड्यूटी करूंगा तो पूरा नहीं हो पाएगा। तो अगर मैं कोई और सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ तो शायद मैं ड्यूटी कर रहा हूँ, और अगर रीजनिंग पढ़ा रहा हूँ तो फिर आपको मजा मत आएगा लिटरली। अब ये सवाल आपके स्क्रीन पर नजर आ रहा है, ठीक है, ये सवाल, ये सवाल आपके स्क्रीन पर नजर आ रहा है, ये बेहतरीन सवाल फिर से आपके सामने आ गया है। और ऑफकोर्स इंस्ट्रक्शन हो सकता है सेम हो या डिफरेंट हो, मतलब नहीं है, मैंने इंस्ट्रक्शन को फिर से प्लेस कर दिया आपके सामने, ठीक है। आइए देखते हैं सवाल। सबसे पहले सवाल को देखेंगे, सवाल में पूछा क्या गया, पूछा गया what which of the following option means P is the aunt of T. P is the aunt of T, aunt T मतलब कि बोला भाई पी जो है वो चाची है किसकी, टी की। ये कौन सा ऑप्शन इसमें से बता रहा है? अब बच्चे देख के ना बहुत गजब परेशान हो जाएंगे, बोलेंगे यार क्या मजाक है, इतने सारे यहाँ पे आड़े टेढ़े एक्सप्रेशन रखे हुए हैं, कैसे हम जस्टिफाई करेंगे किसमें पी जो है वो चाची है टी की। मतलब कि सबसे पहला डिमांड सवाल का, सबसे पहला डिमांड, ठीक है, ठीक है, अगर P is aunt of T है, अगर P जो है वो आंट हुई अगर T की, तो जाहिर सी बात है P को पहली बात कि P की जेंडर क्या होनी चाहिए, फीमेल होनी चाहिए। और अगर P आंट है T की, मतलब चाची है अगर T की, तो जाहिर सी बात है P की जो P है और T में उस पर एक जनरेशन गैप होना चाहिए, मतलब T के रेस्पेक्ट में P जो है उससे एक जनरेशन ऊपर होनी चाहिए। दोनों डिमांड हम लोग ऑब्जर्व कर लिए भाई दोनों डिमांड क्या है, तो भाई ये डिमांड है हमारे पास। आगे बढ़ते हैं, सबसे पहला काम क्या करेंगे हम, पहले हर एक ऑप्शन में जाके हम P का जेंडर डिफाइन कर लेंगे।
हम चलते हैं यहाँ पढ़ते हैं पी परसेंट क्यू का मतलब बताया गया है P is the brother of Q। यहाँ पे पी जो है वो एक मेल पर्सन पाया गया, मतलब प्लस साइन है यहाँ पे, मतलब ये ऑप्शन बाहर हो गया। इस बात को जस्टिफाई करते ही हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, ऑप्शन नंबर ए को कैंसिल आउट कर सकते हैं। Let's move forward toward the next one, P at the rate Q, that means की एट द रेट का मतलब है P is a sister, that means यहाँ पे पी जो है वो फीमेल है, दैट मींस उसको हम कैरी करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे। पी हैश क्यू का मतलब बताया जा रहा है कि पी इज द फादर, यहां भी पी क्या है, एक मेल पर्सन है, और पी को आंट अगर होना है, चाची बनना है, तो भाई उनको फीमेल होना पड़ेगा, न्यूनतम आवश्यकता है कि उनको फीमेल होना पड़ेगा। यहां पे पी जो है वो मेल पाया गया, ये भी ऑप्शन बाहर हो गया। बात समझ रहे हैं, बहुत बहुत आराम से, बहुत प्यार से, बहुत नजाकत से कैंसिल हो रही है ऑप्शंस यहाँ पे। और यही पता एग्जामिनर ना आपको ये मौका देता है, लेकिन आप बैल बुद्धि लगा के क्या करते हैं, उस मौके को भुना नहीं पाते हैं। आप बहुत आराम से लॉन्ग कट मेथड इस्तेमाल करते हैं और बहुत सारा काम करते हैं। पी डॉलर क्यू बोला जा रहा है, पी डॉलर क्यू का मतलब है P is the mother of Q, यहां भी पी क्या है, फीमेल है। दैट मींस now after uh, doing the observation of gender, that means after defining the gender of the options, that means the target about which the question have asked, that, that is P, we have cancelled out two options, that is option number A and option number C. Now we have two options rest and the third option is none of this. So how to answer the question now? हम सेकंड काम क्या करते हैं, हमने सेकंड काम क्या बोला आपको भाई, पहला काम मैंने बोला कि भाई जेंडर डेफिनेशन करो। सेकंड काम यहाँ पे, सेकंड काम जो है ये भाई ध्यान रखना है कि जनरेशन गैप फाइंड करना। दैट मींस कि according to the demand of the question what relation we we want here, चाची, दैट मींस कि आंट का रिलेशन में यहाँ पे चाहिए। दैट मींस कि we must have plus one का gap between P and T. P और टी के बीच में प्लस वन का जो गैप कैरी करा रहा होगा वो हमारा आंसर सही हो जाएगा। दैट मींस हम चेक करते हैं option number B. At the rate का मतलब क्या होता है भाई, एट द रेट किस रिलेशन को जाहिर कर रहा है, सिस्टर। सिस्टर कहां होते हैं, हमारे समान पीढ़ी में होते हैं, मतलब यहां क्या इस्तेमाल कर देंगे हम, यहां इस्तेमाल करेंगे जीरो। हैश जो है वो क्या इस्तेमाल करेगा, हैश का मतलब होता है यहाँ पे फादर, फादर हमारे एक पीढ़ी ऊपर होते हैं, that means plus one. At the rate फिर से क्या हो जाएगा, जीरो। परसेंटेज का मतलब हो जाएगा brother, that means zero. Output क्या आ रहा है, प्लस वन आ रहा है। आउटपुट क्या आ रहा है, प्लस वन आ रहा है। आउटपुट क्या आ रहा है, प्लस वन आ रहा है। दैट मींस की output is plus one. So now how to approach the question now? So uh, shall we move forward towards the option number D or should I uh, should we answer this question uh, option number B as the correct answer? अभी हम चेक करेंगे फटाफट। यहाँ पे देखते हैं ऑप्शन नंबर डी क्या कह रहा है। डॉलर का मतलब क्या बताया गया भाई, mother that is plus one. Percentage का मतलब क्या बताया गया, brother that is zero. At the rate का मतलब बताया गया sister that is zero. Hash का मतलब बताया गया father that is plus one. That means now here we are getting option as output as plus two. Demand क्या है, प्लस वन का है, यहाँ पे प्लस टू आ रहा है, that means option number D भी गलत। अब हम लोग श्योर हो सकते हैं कि यार बी जो है ना वो करेक्ट आंसर है, ठीक है, बी जो है वो करेक्ट आंसर है। So without drawing the family tree, because इस तरह के सवाल में होता क्या है ना कि टाइम कंजम्पशन बहुत ज्यादा होता है। बच्चे जाके इस हर एक ऑप्शन को में जाके फैमिली ट्री ड्रॉ करेंगे, फिर चेक करेंगे, फिर ऊपर देखेंगे क्या हो रहा है, आंट है नहीं है, फिर काटो, फिर यहाँ पे क्या रिलेशन था ये था, फिर चेक करेंगे, फिर गलती करेंगे। ऐसा काम नहीं करना है, ऐसा काम कतई नहीं करना है। अभी मैं इसमें और भी कुछ कुछ बातें बताऊंगा, अभी और भी बातें हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
जी सिंह का एक बहुत बढ़िया सवाल है। जी सिंह अ, सवाल पूछ रहे हैं कि सर ये जो इसमें ऑप्शन बी करेक्ट हुआ, इसमें क्या बी मदर नहीं हो सकती? बिल्कुल हो सकती है यार, लेकिन according to the demand of the question, question में आंट पूछा गया, उसको जस्टिफाई कौन कर रहा है? देखो जब सवाल की कंस्ट्रक्शन होती है ना, जब जब आपके सवाल की कंस्ट्रक्शन होती है तो यही सोच ये होती है कि जैसे आंट यहाँ पर रिलेशन, तो कौन सा ऑप्शन आंट को जस्टिफाई कर रहा होगा, ठीक है। आपको थोड़ा सा भी डाउट अगर हो रहा है ना, थोड़ा सा भी डाउट हो रहा है अगर, तो you can go through this. मतलब आपको मान लो डाउट है कि मैं चेक करना चाहता हूं कि ऑप्शन बी करेक्ट है, आप फैमिली जो बचा वो जो आप जिसको आप सही कर रहे हो सिर्फ उस वाले ऑप्शन को ड्रॉ कर लो और भी श्योर हो जाओगे आप। ठीक है, ठीक है, ठीक है। अरे बहुत मजा आएगा अभी, देखो ना ये पूरा मामला, बहुत कुछ सीखेंगे अभी हम लोग। अभी तो स्टार्ट किया है, पूरा कोडेड को हम लोग निचोड़ के रख देंगे बिना कलम का, है ना, बिल्कुल विदाउट पेन। हाँ, बुआ का मतलब आंट, एग्जैक्टली। <laughs> चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते चलिए आइए। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके स्क्रीन पे है और इंस्ट्रक्शन इस बार चेंज है। इस बार सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन में पांच इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, पांच सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन है जिसमें कि थोड़ा बहुत बदलाव किया गया है। जैसे कि इस बार प्लस जो है वो फादर को इंडिकेट कर रहा है, डॉलर मदर को, कॉपीराइट सन को, माइनस डॉटर को और एट the rate sister को इंडिकेट कर रहा है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Now the question has been asked, Z is the grand of Z is the grandfather of Y, Z is the grandfather of Y, Z is the grandfather of Y. ये कौन सा विकल्प आपको आंसर कर रहा है? ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ। So now how to approach this question, I said कि we must move forward in this way. Like हमें Z को के बारे में पूछा गया, टारगेट is Z, Z के बारे में पूछा गया तो Z की जेंडर क्या चाहिए? Z is the grandfather, Z grandfather होना चाहिए, मतलब Z जो होना चाहिए मेल होना चाहिए। मजाक मजाक में हम जाके Z को हर जगह से उड़ा देंगे और जहां पे Z होगा वहीं पे जाके उड़ाएंगे, कहीं और नहीं भटकेंगे हम लोग, हम लोग आराम से चलेंगे। जैसे Z यहाँ पे है तो Z के पास जाएंगे, यहाँ पे Z, यहाँ पे Z है, यहीं पे जाके जेंडर डिफाइन करेंगे। और यहाँ पे जेंडर डिफाइन करने के लिए यहाँ से यहाँ पढ़ना पड़ेगा, पीछे नहीं पढ़ेंगे हम, Z डॉलर O पढ़ेंगे। जब हम Z डॉलर O पढ़ेंगे तो इसका मतलब हो जाएगा कि भाई Z is the mother, Z जो है यहाँ फीमेल है। जैसे ही Z फीमेल पाई गई बाहर, जैसे ही Z फीमेल पाई गई बाहर कर देंगे उसको, सिंपल सी बात है, आगे बढ़ेंगे। Z प्लस के बोला गया यहाँ पे, Z प्लस के क्या इंडिकेट कर रहा है? Z प्लस के इंडिकेट कर रहा है फादर को, दैट मींस Z यहाँ पे मेल है। आगे बढ़ जाएंगे, यहाँ पे मेल हो जाएगा, यहाँ पे Z एट द रेट Q मतलब क्या बताया गया है, Z is the, Z is the sister of Q, Y, sorry Z at the rate Y है, तो Z यहाँ पे सिस्टर, दैट मींस Z यहाँ फीमेल है, ऑप्शन नंबर डी बाहर। Now we need to concentrate on this, now we need to concentrate on this option number B and C. B और C में हम Z और Y जिसके बारे में पूछा जाएगा, ये भी गलती बहुत सारे बच्चे करते हैं। क्या करते हैं, पूछा गया है यहाँ Z से Y के बारे में और वो पूरे एक्सप्रेशन को यहाँ पे डिकोड कर देंगे, पूरे एक्सप्रेशन को यहाँ पे, पूरे एक्सप्रेशन पे काम कर रहे होंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। Z से Y बोला गया तो हम Z से Y ही काम करेंगे, बिकॉज हमें Z से Y का ही रिलेशन फाइंड करना है। हम Z से Y में जो आने वाले सिंबल्स हैं उस पर हम जीरो वन कॉन्सेप्ट अप्लाई करेंगे।
प्लस किसे इंडिकेट कर रहा है, प्लस इंडिकेट कर रहा है यहाँ पे फादर को, दैट मींस कि plus one, and at the rate is indicating sister, that means कि सेम जनरेशन हमारे सेम पीढ़ी में होते हैं, इसके लिए इस्तेमाल करेंगे हम zero, output is plus one, we were expecting grandfather, that means कि plus two, here option number A B is carrying plus one, that means option number B is also cancel out. अब हमारे पास बचा option number C and none of this, that means कि now we need to check whether option number C is carrying plus two और नॉट। अगर प्लस टू कैरी करेगा तो हम उसको आंसर करके निकल जाएंगे, अदरवाइज हम यहाँ पे चेक कर लेंगे, ठीक है, क्या हो रहा है। प्लस किसको इंडिकेट कर रहा है, फादर को, that means कि प्लस वन यहाँ पे आ गया, और यहाँ पे जो डॉलर है वो किसको इंडिकेट कर रहा है, मदर को, that is again यहाँ पे प्लस वन आ गया, एट द रेट इंडिकेट कर रहा है सिस्टर को, that means again यहाँ पे जीरो आ गया। The final output we are getting here is plus two and we were expecting plus two only in this option, in this question, that means option number C is the correct answer. ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, getting the point, getting the point, ठीक है, ओके, एकदम खतरनाक बताएंगे, एकदम खतरनाक, मतलब ऐसे ही बताते रहेंगे यार, अभी बहुत कुछ है, बहुत कुछ है इस पिटारे में, अभी तो चलना शुरू किया हम लोगों ने। देखो सी एन डी आंसर कब करना है, एकता सिंह कह रही है सर अगर मान लो दोनों ये रहेगा, नन ऑफ दिस भी रहेगा और आ, आपका सी एन डी भी रहेगा। जैसे मैंने पहले फर्स्ट क्वेश्चन में दिखाया था, मैंने सी एन डी और नन ऑफ दिस को रख के दिखाया था पहले सवाल में ही, मैंने इसलिए कहा पहला ही सवाल बहुत बेहतरीन वहां पे कहीं ना कहीं था, ठीक है। अब मसला क्या है कि अगर मान लो सीएनडी आता है, सीएनडी कब आंसर आएगा, मतलब सीएनडी हम कब आंसर कर रहे होंगे, जब जिसके बारे में पूछा गया है, जिसके बारे में पूछा गया, पूछा गया कि भाई फाइंड द रिलेशन बिटवीन, जैसे how is P related to Q पूछा गया, मान लो किसी सवाल में अगर पूछा गया P is related to Q और पी का जेंडर ही डिफाइन नहीं हो रहा किसी ऑप्शन में, then then will only we can answer that the option number option will be C and D, because जिसके बारे में पूछा गया है उसका जेंडर डिफाइन नहीं हो रहा है, that means कि हम उसके बारे में कुछ भी रिलेशन नहीं निकाल सकते, ठीक है, क्लियर बात, ठीक है, क्लियर बात। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो एक और सवाल ले लेते हैं फटाफट, यहाँ पे आंसर देखते हैं इसका क्या होता है। सवाल आपके सामने है, फटाफट देखिए कि सवाल का करेक्ट आंसर क्या होगा। देखो एक, एक बहुत, एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन रहता है बच्चों के बीच में। क्या कंफ्यूजन होता है कि सर ग्रैंडफादर का मतलब बहुत सारे मासूम बच्चे क्या समझते हैं पता है, ग्रैंडफादर का बहुत सारे मासूम बच्चे इसका मतलब समझते हैं दादा, बात समझ रहे हैं, ये इसका मतलब समझते हैं लोग, ये गलत बात है। ग्रैंडफादर का मतलब दादा ऑब्लिक नाना होता है, दादा ऑब्लिक नाना होता है, ठीक है, ये सही बात है। लेकिन जैसे ही इसमें लग जाता है पैटर्नल, पैटर्नल ग्रैंडफादर, अब इसका श्योर शॉट मतलब क्या हो जाएगा? दादा। और अगर लग गया मैटरनल, मैटरनल ग्रैंडफादर, ग्रैंडफादर, तो इसका मतलब हो जाता है नाना। प्लीज तो आप ये बात अगर आप, आप भी उन बच्चों में शामिल हैं जिनको लगता है ग्रैंडफादर का मतलब दादा होता है, तो प्लीज इस बात को निकाल दीजिए दिमाग से। ग्रैंडफादर का मतलब दादा ऑब्लिक नाना होता है, समझ में आ रही है? मतलब हमारे फादर के जो फादर होंगे उनको हम ग्रैंडफादर बोल सकते हैं, हमारे फादर हमारे मदर के जो फादर है उनको भी हम ग्रैंडफादर बोलेंगे। अगर हम बिल्कुल डिफरेंशिएट और स्पेसिफिक आंसर करना चाहते हैं तो हम कहेंगे वहां पे हम अपने फादर के फादर को बोलेंगे पैटर्नल ग्रैंडफादर, और अगर हम अपने मदर के फादर को बोलना चाह रहे हैं उनको बोलेंगे हम maternal grandfather. Very simple thing, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब सवाल यहां आपके स्क्रीन पर नजर आ रही है और सवाल का देखते हैं करेक्ट आंसर क्या होगा। यहां पे सवाल में दिया हुआ है find the relation, that means which of the following option means G is the niece of I. Niece का मतलब क्या होता है? भांजी या भतीजी। यहां पे मैंने भांजी लिख रखा है, भांजी या भतीजी इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए। चलिए इस सवाल के बाद एक और बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट मैं बताने वाला हूं जिसका इस्तेमाल आगे आने वाले सवालों में हम करेंगे, बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट। उसके बाद ही अगला सवाल आपसे अच्छा सॉल्व हो सकता है, ठीक है। तो मुझे याद दिला देना, G is the niece of I, मतलब जी जो होनी चाहिए वो भांजी या भतीजी होनी चाहिए। That means जी पहली प्राथमिकता क्या है? जी फीमेल होनी चाहिए। पहली प्राथमिकता है कि जी को फीमेल होना पड़ेगा। G is the niece of I, G female होनी चाहिए। प्लस जी और आई में गैप कितना चाहिए भाई? हमें माइनस वन चाहिए, because G is the niece of I. G जो है वो भांजी है, मतलब जी जो है वो आई से नीचे होनी चाहिए, मतलब कितने नीचे? एक पीढ़ी नीचे होनी चाहिए। दैट मींस कि माइनस वन का डिमांड है यहाँ पे, एक पीढ़ी नीचे मतलब minus one. Now we'll first of all we'll check which option is actually carrying G as a female. So G minus T का मतलब बताया गया G is the daughter. That means here we can see that G जो है वो फीमेल है। चलिए ऑप्शन नंबर ए को हम कैरी करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे। G कॉपीराइट T का मतलब है, G कॉपीराइट T का मतलब है G is a son. यहां पे G जो है मेल पर्सन पाया गया, that means option number B cancel out. अब G प्लस Y यहां देखते हैं, यहां पे G है तो यहां पे जाके पढ़ेंगे हम। G प्लस Y का मतलब है G is a father, that means G is a male person again. अगर G यहां मेल पर्सन है दैट मींस ये भी ऑप्शन बाहर। Now G at the rate T का मतलब है G at the rate T में G is a sister, that means G is again female. So we have two options rest, option number A and option number D, which is carrying G as a female. That means now we need to check whether this the gap between G and I is uh, minus one or not. तो G से हम यहां पे जब I की बात करेंगे तो हम सिर्फ G से I तक ही चलेंगे, हम T तक नहीं चले जाएंगे। कई बार बच्चे क्या करते हैं, भावुक होकर यहां से लेके यहां तक पहुंच जाते हैं। हमें G से T तक नहीं जाना। पूछा गया जब G और I के बारे में, तो हम G से लेके सिर्फ I तक की बात कर रहे होंगे। G से हम I तक की बात करेंगे, हम G से I तक की बात करेंगे, ध्यान रखिएगा। माइनस का मतलब था यहाँ पे डॉटर मतलब माइनस वन, और यहां भी माइनस का मतलब क्या है, माइनस मतलब माइनस वन। बहुत सारे बच्चों ने शुरुआत में यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आंसर किया, और मुझे मालूम है कि आपने ए आंसर क्यों किया, क्योंकि आपने यहाँ पर प्लस में लगा दिया। प्लस का मतलब फादर था, आपने यहाँ पे प्लस वन लगाया, plus one minus one cancel करके यहाँ पे माइनस वन लाया आपने, जबकि ये फिर भी गलत आंसर है। रीजन क्या है गलत होने का, कि आपको यहाँ पे सिर्फ जी से आई तक की बात करनी थी, जी से आई के बीच में आने वाले सिंबल पे ही आपको सारा इस्तेमाल करना है जीरो वन कॉन्सेप्ट का, उससे आगे नहीं बढ़ना है। बात समझ में आ रही है? दैट मीन्स कि माइनस का मतलब क्या है यहाँ पे डॉट है, दैट मीन्स माइनस वन। तो टोटल आउटपुट जो निकल, निकल के आ रहा है वो माइनस टू आ रहा है यहाँ पे, और डिमांड कितना है माइनस वन का, दैट मीन्स ये ऑप्शन ही बाहर हो गया। दैट मीन्स ऑप्शन number A B C cancel out है। ऑप्शन नंबर डी, डी को चेक कर लेते हैं यहाँ पे। एट द रेट क्या जाहिर कर रहा है, एट द रेट जाहिर कर रहा है सिस्टम, मतलब जीरो हो गया, minus is indicating daughter, that means minus one, at the rate का मतलब फिर से zero, that means now we are getting minus one as the correct answer. So this is how we can easily answer the question. That means now the correct answer is option number D for this particular question. I hope that is clear. I hope that is clear, right? So before we proceed forward towards the next uh, further questions, I'll, uh, I would like to uh, introduce you a very simple observation in this chapter of blood relation. ठीक है, एक बहुत मासूम, एक बहुत महत्वपूर्ण बात जो हमें आ, करनी चाहिए फिलहाल, बिकॉज हमने इतने सवाल डिस्कस कर लिए हैं, अब कुछ ऐसी बातें जो हमें ध्यान में रखनी पड़ेगी कुछ और इस तरह के सवाल को सॉल्व करने के लिए। ठीक है, उससे पहले कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर साढ़े तीन सौ बच्चों ने फीस जमा नहीं किया है। देखो भाई, फ्री में कुछ मत लो, बता रहा हूं मैं। आपने सुना होगा फ्री की चीजें अनपच हो जाती हैं, मतलब यहाँ के फीस क्या है, यूट्यूब वैसे फ्री क्लास है, मॉनेटरी टर्म में ये फ्री क्लास है, लेकिन मैं फिर भी आपसे ये जरूर आग्रह करूंगा कि भाई साहब एटलीस्ट ये लाइक वाली जो बटन है उसको तो दबा दिया करो, है ना। किसी ने कहा कि साढ़े तीन सौ बच्चे ने फीस नहीं जमा किया, तो भाई कम से कम फीस तो जमा कर दिया करो फ्री में। इतना खतरनाक चीज बता रहा हूं और तुम्हें जो है एक लाइक ठोकने में जो है और शेयर करने में शर्म आ रही है, पापी इंसान। लाइक वाइक ठोक के रहा करो यार, उसमें उसमें कंजूसी मत किया करो, ठीक है ना। चलो, thank you so much for 800। Let's move forward towards the basic idea. One more basic idea I will add in this concept, वो ये है कि जब भी, बहुत ध्यान सुनना इस बात को, बहुत ध्यान से, कभी भी आपके सामने कोई एक्सप्रेशन लिखा हुआ होगा ना, जैसे मान लो कि जी माइनस टी यहीं पे लिखा हुआ है, यही इसी एक्सप्रेशन उठा रहा हूं मैं, माइनस आई यहाँ पे और फिर यहाँ पे प्लस दो दो बार टी है क्या वहां पे, अच्छा कुछ मिस्टेक है मतलब, चलिए कोई बात नहीं है। मान लो यहाँ कुछ भी लिखा हुआ, जी माइनस टी यहाँ पे लिखा हुआ, माइनस यहाँ पे आई है, यहाँ पे प्लस कुछ भी लिख दिया, क्यू लिखा हुआ है, मान लेते हैं, ठीक है, कुछ भी लिखा हुआ है। नाउ द थिंग इज कि जब भी हम एक्सप्रेशन को पढ़ते हैं तो हम पढ़ते हैं जी माइनस टी, इसका मतलब मान लो क्या हो गया भाई, G is the daughter of T, G जो है वो डॉटर है टी की। टी कौन है, फादर या मदर, नहीं पता। दैट मेक सेंस कि जब भी हम किसी एक्सप्रेशन को पढ़ेंगे, किसी भी एक्सप्रेशन के एक सेगमेंट को पढ़ेंगे हम लोग, तो जो सेकंड एलिमेंट होगा ना, जो सेकंड एलिमेंट होगा, बहुत सिंपल ऑब्जर्वेशन है, लेकिन ये ऑब्जर्वेशन शायद आप नहीं करते हो कई बार, मैं आपको ऑब्जर्व करा रहा हूं, बहुत ध्यान सुनना इस बात को। जो यहां पे टी है ये सेकंड एलिमेंट है, और जब भी इंस्ट्रक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में गिवन होगा, मतलब कि लेफ्ट टू राइट गिवन होगा, तो ध्यान रखना कि सेकंड एलिमेंट की जेंडर डिफाइन नहीं होगी। इसमें एक एक्सेप्शन भी है। इसमें एक एक्सेप्शन क्या है कि जब भी जो उनके बीच के जो सिंबल है, जैसे यहां माइनस है, अगर माइनस वाला सिंबल हस्बैंड को इंडिकेट कर रहा होता है या फिर वाइफ को इंडिकेट कर रहा हो इंस्ट्रक्शन में, तो समझ जाना कि फिर वहां पे सेकंड एलिमेंट का भी जेंडर डिफाइन होगा, अदरवाइज नहीं होगा।
ठीक है, मतलब ध्यान से रखना इस बात को, आगे बढ़ रहा हूं मैं अब इसके इस पॉइंट को ध्यान में रखते हुए हम आगे बढ़ने वाले हैं, अगले सवाल में चलने वाले हैं। मैंने क्या लिखा, जी माइनस टी का मतलब है G according to this instruction, यहां लिखा हुआ है G is the daughter of T, that means कि जी जो है वो डॉटर है, that means जी तो फीमेल है, टी कौन है, फादर भी हो सकते हैं, मदर भी हो सकते हैं। The thing is कि सेकंड एलिमेंट का जेंडर डिफाइन नहीं होता है, लेकिन एक्सेप्शन है कि हस्बैंड और वाइफ का इंस्ट्रक्शन अगर गिवन हो तो वहां पे हो सकता है। आगे बढ़ते हैं, इस बात को ध्यान में रखते हुए हम आगे बढ़ते हैं और सवाल नंबर पांच को आंसर करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, अमूमन ध्यान रखना है कि एक्सप्रेशन में लास्ट एलिमेंट का जेंडर डिफाइन नहीं हो पाता है। अमूमन, अमूमन मतलब कि अगर हमारे पास उस एलिमेंट्स में उस लास्ट एलिमेंट से पहले वाले सिंबल का मतलब अगर हस्बैंड या वाइफ नहीं दिया हो तो लास्ट एलिमेंट का जेंडर डिफाइन नहीं हो पाता है। तो ध्यान रखिएगा इस बात को, इस बात को ध्यान रखते हुए हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है, ठीक है, ठीक है। हाँ, हर्षित तिवारी कह रहे हैं सर अगर कभी same minus one minus one हो जाए तो क्या करेंगे? एग्जैक्टली मैं उस पर भी आऊंगा, वो ऐसा सवाल भी आगे रखा हुआ हूं, मैं सभी तरह के सवालों का ख्याल रखा हूं, बस आप देखते रहो, सवाल को पढ़ते रहो, सीखते रहो। बताऊंगा क्या करना, वैसे अभी मैं बता सकता हूं, अभी भी आपको बता सकता हूं। अगर मान लो कभी दो ऑप्शन सेम आउटपुट लेके खड़े हो गए और वही डिमांड थी आपके सवाल में, तो किसी एक को आपको फैमिली ट्री ड्रॉ करना पड़ेगा उस वक्त। उन सिचुएशंस में आपको एक किसी भी एक का दो बच गया है, पहला मान लो दोनों में से पहला कोई आपने ड्रॉ किया वो गलत साबित हो गया, मतलब अगला वाला सही हो जाएगा, और पहले वाले को ड्रॉ किया पहला वाला ही सही जाहिर हो गया तो दूसरा वाला गलत हो जाएगा। सिंपल सी बात है। आगे बढ़ते हैं। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए सवाल नंबर पांच का जो उत्तर आ रहा है मेरे पास वो आ रहा है ऑप्शन नंबर बी, जबकि सवाल में पूछा गया है find the which of the following option means R is the sister of H. R sister चाहिए, आर अगर सिस्टर होनी चाहिए तो भाई साहब आर लास्ट में क्या कर रही है, देखने के साथ ही ऑप्शन नंबर ए और डी कैंसिल आउट। बात समझ में आ रही? क्या किया हम लोगों ने, हम लोगों ने किया क्या देखा आपने यहाँ पे ध्यान से देखा एक बात, हमने क्या किया, हमने सिर्फ सवाल पढ़ा, उसमें पढ़ा कि भाई आर के बारे में डिमांड है, आर के बारे में पूछा गया और आर हमें दो विकल्प में ऑप्शन नंबर ए में और ऑप्शन नंबर डी में हमें आर लास्ट में नजर आई, ठीक है ना, जबकि आर होना चाहिए, आर, आर होनी चाहिए फीमेल और यहाँ पे आर लास्ट में है, जबकि लास्ट वाले हम सिंबल को जिसका जिसका हमें जिसके बारे में पूछा गया वो लास्ट में हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते। रीजन क्यों नहीं एक्सेप्ट करने का, जो ही पॉइंट मैंने बताया कि लास्ट एलिमेंट का जेंडर डिफाइन ही नहीं होता है। अगर लास्ट एलिमेंट का जेंडर डिफाइन नहीं हो पाएगा तो हम वहां पे उसका आंसर कैसे निकाल सकते हैं। That means कि now R is at the end, that means कि option number A and option number D is cancelled out. Now we need to focus, Now we need to point out on option number B and C what what should we answer for about uh, option number B and C. Option number B और C में हम क्या आंसर करें यहाँ पे, तो भाई R और R दोनों जगह पे है। R परसेंट D का मतलब बताया गया डॉटर, that means R female. R dollar D का मतलब बताया गया है mother, that is R female. Now we need to expect, we were we, we are expecting actually zero output uh, between R and H. हमारा वही विकल्प सही होगा जिसमें R और H के बीच में जीरो आउटपुट होगा। सिंपल सी बात है। अब R यहाँ पे H यहाँ पे output should be zero. Now what we should do, percent यहाँ पे परसेंट का मतलब बताया गया है डॉटर मतलब माइनस वन, एट द रेट का मतलब क्या बताया गया भाई, हस्बैंड मतलब जीरो। हस्बैंड कहाँ होते हैं, समान पीढ़ी में होते हैं। डॉलर का मतलब क्या बताया गया है, mother, that is plus one. That means कि वी आर एक्सपेक्टिंग, डिमांड क्या है, रिलेशन क्या चाहिए आर और एच में, सिस्टर मतलब जीरो।
ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, plus one minus one cancel out, option zero, that mean zero मिल गया हमें यहाँ पे। लेकिन हम अभी भी हम बिना ऑप्शन सी को चेक किए हुए आंसर नहीं करेंगे, बिकॉज हो सकता है कि ऑप्शन नंबर सी का भी आउटपुट जीरो आ रहा हो। इन केस में अगर दोनों का ही ऑप्शन जीरो आएगा तो हम किसी एक को ड्रॉ कर लेंगे फटाक से और चेक कर लेंगे आंसर क्या आ रहा है, करेक्ट आंसर कौन सा होगा। फिलहाल हम चलते हैं ऑप्शन नंबर सी को चेक करना है। डॉलर का मतलब बताया गया है मदर, दैट इज क्या हो जाएगा प्लस वन। मदर का मतलब क्या हो जाएगा प्लस वन, दैट मीन्स हमने इंडिकेट कर दिया plus one. At the rate का मतलब बताया गया हस्बैंड मतलब जीरो, और हैश का मतलब बताया गया father, that is plus one. That means the output we are getting here is plus two and the demand was zero. So of course option number C is cancelled out, correct answer is option number B. I hope that is clear, I hope that is clear. Let's check. अगर आपको लग रहा है कि सर ये जो सही हम लोग ऑप्शन सही कर रहे हैं क्या ये सही हो जाएगा, एक बार इसको फैमिली ट्री ड्रॉ करते हैं इसका, है ना, जो हमने सही किया उसका फैमिली ट्री ड्रॉ करते हैं। R must be the sister of H, ये चेक करना है ना हमने, हम लोग कह रहे हैं कि यार ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, चेक करते हैं। R percent D, R percent D का मतलब क्या बताया गया, R is the daughter of D, ठीक है, क्लियर है बात। डी एट द रेट एफ का मतलब है D is the husband of, D is the husband of B and D is the husband of B, that means कि बी जो है वो क्या है, फीमेल है, ठीक है, ठीक है। Now D is the husband of F actually, sorry D is the husband of F, तो यहाँ पे एफ आ जाएगा, एफ यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। D is the husband of F, that means F will be here. Now F dollar H का मतलब है F is the mother of, F is the mother of H, that means F जो है मदर है किसकी भाई, तो एच की। दैट मींस कि एच क्या है, एच कौन है नहीं पता हमें, लेकिन हाँ ये मालूम है कि एफ जो है मदर है। एफ अगर मदर है दैट मींस कि अगर एफ मदर है एच की और एफ जो है वाइफ है डी की, दैट मींस और आर जो है डॉटर है आर डी की, दैट मींस कि आर और एच आपस में क्या है, सिबलिंग्स है, भाई बहन है। बात समझ में आ गई। दैट मींस कि now the question they are they have asked कि R is the sister of H, R जो है वो सिस्टर होनी चाहिए एच की, ऑफ कोर्स दिख रहा है मैं यहाँ पे, गॉट द पॉइंट, ठीक है, got the point. Sir how how we decide plus one minus one and zero. अब परितोष मैंने शुरुआत की इस सेशन की शुरुआत में मैंने बताया है कि जीरो माइनस वन और प्लस वन कैसे डिसाइड करते हैं, ठीक है। हाँ इसीलिए बोलता हूँ टाइम पे सेशन को ज्वाइन करोगे तो बहुत कुछ सीखोगे, बाद में ज्वाइन करोगे फिर पूछोगे सर कैसे हो रहा है कैसे हो रहा है, ठीक है। तो एक बार शुरू से वीडियो चला के देख लीजिएगा प्लीज, ठीक है। Okay okay OP Yadav, very good. Let's move forward towards the next question. Question number six आपके स्क्रीन पे है और इसको भी हम आंसर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। ओके नहीं उपेंद्र कुमार, कोई जरूरत नहीं है। एग्जामिनर्स के माइंड को आपको रीड करना हो चाहिए, आपको सीखना चाहिए कि आखिर वो कैसे सवाल को, ऐसा आपको क्यों लग रहा है कि जीरो वन जो कॉन्सेप्ट है कोई ट्रिक है? अगर आपको ऐसा लगता है कि जीरो वन कॉन्सेप्ट कोई ट्रिक है तो अब मैं एक्चुअली मैं उसको समझा सकता हूं कि हम जीरो वन क्या कर रहे हैं। देखिए सिंपल सी बात है, सेम जनरेशन के लिए हम क्या यूज करते हैं, हमने कल फर्स्ट क्लास में सीखा था जब नोटेशंस की चर्चा हुई तो तुमने बताया था आपको सेम जनरेशन के लिए हम लोग हॉरिजॉन्टल लाइन यूज करते हैं, हॉरिजॉन्टल लाइन का इस्तेमाल करते हैं। और मैं यहां पे कह रहा हूं कि इस हॉरिजॉन्टल लाइन के लिए आप क्या यूज कर लो, जीरो यूज कर लो, यही कह रहा हूं ना मैं, बस ना, बस बात समझिएगा, बहुत ध्यान सुनिएगा, मैं बहुत सिंपली रिलेट कर दूंगा अभी कि what is this zero one concept and why how we are very comfortably we can we are able to implement this on the questions. समान पीढ़ी, horizontal line, horizontal line is zero is equal to zero. Now generation gap के लिए मैंने बताया था आपको, जनरेशन गैप को शो करने के लिए हमने बताया था आपको वर्टिकल लाइन, वर्टिकल लाइन मैंने बताया था इंडिकेट करेगा। वर्टिकल लाइन क्या होगा भाई? अब वर्टिकल लाइन दो तरीके से होंगे। जनरेशन गैप अगर हमें देखा जाए तो हमारे पीढ़ी से एक पीढ़ी हमारे जो ऊपर होंगे वो भी वर्टिकली हमारे अटैच होंगे, और जो हमारे एक पीढ़ी नीचे होंगे उनको भी हम फैमिली ट्री में क्या करते हैं, वर्टिकल लाइन से ही डिनोट कर रहे होते हैं। द मसला इज कि हम अपने जनरेशन से अपने को रेफरेंस मानते हुए जो हमसे ऊपर वाले पीढ़ी को हम जब दर्शा रहे होंगे तो वहां पे हम प्लस वन इंडिकेट कर रहे हैं, और जो हमारे एक पीढ़ी नीचे वाले को जब दर्शाएंगे वर्टिकल लाइन से उसके लिए माइनस वन यूज कर रहे हैं। बात समझ में आ रही है? इतना ही काम कर रहे हैं हम। तो जीरो वन कॉन्सेप्ट कुछ बड़ा चूरन नहीं है। द थिंग इज कि it's a very simple observation and we have just uh, no converted those horizontal line and vertical line line with respect to the uh, with, with respect to our reference as uh, some numbers like 0, minus 1 and plus 1. That's it. ठीक है, I hope the idea is clear. Let's move forward towards this question. सवाल में पूछा गया है कि भाई बताओ कि H is the brother of N. H जो होना चाहिए वो भाई होना चाहिए, H भाई होना चाहिए किसका, N का। H must be the brother of N. H अगर भाई होना चाहिए तो भाई H सबसे पहली बात कि H को मेल होना चाहिए, और अगर H मेल है तो भाई H लास्ट में क्या कर रहा है, ऑप्शन नंबर C और D कैंसिल आउट, बिकॉज हमें मालूम है कि जो लास्ट एलिमेंट होता है, जो लास्ट एलिमेंट होता है उसका जेंडर डिफाइन नहीं हो सकता। एक ही शर्त पे हो सकता है कि अगर उस लास्ट एलिमेंट से पहले वाले सिंबल का अर्थ हस्बैंड या वाइफ दिया गया हो। यहां पे हस्बैंड दिया गया, A is the husband of B, that in that case also H will be female. So वहां पे ऐसे भी हैश इस्तेमाल, एट द रेट इस्तेमाल भी नहीं किया गया है। दैट मींस कि we are we are very much very much comfortable कि हम ऑप्शन नंबर सी और डी को कैंसिल आउट करते हैं। Now will try to move forward. Option number A और बी को चेक करते हैं, नन ऑफ दिस भी हमारे पास है, चेक करते हैं। एच हैश आर बता रहा है कि भाई एच जो है ना, एच हैश आर में एच जो है वो फादर है, दैट मींस कि H is a male person, और यही डिमांड थी, H must be the brother of N, that means कि H must be a male person. Option number A हमारे कैरी करेंगे, आगे बढ़ जाएंगे। एच हैश आर, हम एच की जेंडर डिफाइन के लिए हम एच से आगे पढ़ते हैं, तो हम एच हैश आर जब पढ़ेंगे तो यहां पे फिर से जाहिर होगा कि H is a father, that means यहां भी एच का जेंडर मेल है। दैट मींस कि now we are very much sure कि भाई हमारा ये ऑप्शन नंबर ए और बी में, ए और बी में हमें कहीं ना कहीं हमें लग रहा है कि आंसर कुछ ना कुछ हो सकता है, अदरवाइज हमारा नॉन ऑफ दिस भी है। चेक करते हैं एच से एन में हमें क्या चाहिए, एच से एन में क्या डिमांड है, ब्रदर की डिमांड है, that means output must be zero. Hash क्या इंडिकेट कर रहा है, फादर, दैट मींस की प्लस वन। डॉलर इंडिकेट कर रहा है मदर, that is plus one, and again dollar indicating plus one, that means output is plus three. तो ये तो कभी भी हमारे समान पीढ़ी को नहीं दर्शा सकता ना, तो भाई option number A cancel out, option number C और डी ऑलरेडी कैंसिल आउट। आगे बढ़ते हैं, क्या हमारा बी आंसर होगा या नन ऑफ दिस होगा, हमें चेक करना चाहिए फटाफट। ठीक है, हमारे पास एन परसेंट एफ है, एफ एट द रेट डी है, डी डॉलर एन है, दैट मीन एच से हम एन की बात कर रहे थे, हम अब यहाँ उसको बैकवर्ड पढ़ रहे हैं। बैकवर्ड पढ़ने में अमूमन करते क्या है, हम जो आउटपुट आता है उसको रिवर्स करते हैं, लेकिन फिलहाल हमारे पास क्या आउटपुट जीरो का डिमांड है, अगर जीरो आया तो ठीक है, अदरवाइज कोई दिक्कत ही नहीं है। देखते हैं यहाँ पे जो परसेंट है वो इंडिकेट कर रहा है डॉटर को, दैट मींस कि daughter is minus one. Now at the rate is indicating husband, that is zero, and dollar indicating again mother, that is plus one. So the output is plus one and minus one will cancel out and we are getting the output as zero. That means this was expect, expectation or uh, demand of the question. That means option number B is the correct answer. आप फिर से अगर आपको uh, आपको फिर से अगर लग रहा है कि अब मुझे डाउट है तो आप फटाक से ऑप्शन नंबर बी को जो है ड्रॉ कर लीजिए, ड्रॉ करके चेक कर लीजिए। Okay okay, very good very good, ठीक है ठीक है ठीक है। अरे पापियों, ई देन आंसर कौन कौन कर रहा है, ई आंसर कौन कौन कर रहा है, और ड्रॉ करके देखते हैं। एन से एफ, एन से एच में हमें क्या चाहिए भाई, H must be the brother of N. आइए ड्रॉ करते हैं। N percent F, N percent F का मतलब बताया गया है N is the daughter, N is the daughter of F, ठीक। एफ एट द रेट डी मतलब F is the husband of, F is the husband of D. खुश रहना, ध्यान सुनना बातों को। डी डॉलर एच का मतलब बताया गया है D is the mother of, D is the mother of H, D is the mother of H. That means हम इसको यहां से जोड़ सकते हैं, यहां से भी जोड़ सकते हैं, ठीक है। तो D is the mother of H, D जो है मदर है किसकी, एच की। दैट मींस ये तो कंफर्म हो गया कि एन और एच आपस में सिबलिंग्स हैं, ठीक है, क्लियर है बात। नाउ अब बोला जा रहा है एच हैश आर, हमें एच का जेंडर डिफाइन करना और एच हैश आर दिया हुआ है, that means H hash R का मतलब है H is the father, that means H is the father of R. ये फैमिली ट्री बन गई ऑप्शन नंबर बी की। नाउ सवाल पूछा गया आपसे, हमें सवाल पूछा गया सबसे पहले कि भाई साहब एच क्या भाई है एन का, तो हमने कहा, हमने बोला H is the brother of N. क्या ये जाहिर हो रहा है क्या? हाँ बिल्कुल दिख रहा है यहाँ पे। एच जो है मेल पर्सन है और हॉरिजॉन्टली कनेक्टेड है, मतलब एच जो है ब्रदर है। अब क्या चाहिए? सो, हवा में बात नहीं करने का, बात समझ में आ रही है? ढक्कन हो। <laughs> वेरी नाइस। टाइम मैनेज के लिए पहले हम ऑप्शन से खेलना बहुत जरूरी है। एग्जैक्टली, टाइम मैनेज करने के लिए सबसे पहले ऑप्शन से खेलना बहुत जरूरी है। यही सब बातें तो हैं जो कि अमूमन नहीं बताई जाती हैं, ये वो बातें हैं, बातें हैं। सर आप सर्कल परफेक्ट बनाते हो, हाँ ये बात है, सिटिंग अरेंजमेंट बनाते बनाते आदत हो गया ना सर्कल को परफेक्ट बनाने का। <laughs> नहीं नहीं, वो ऐसे भी बनेगा, जब सिटिंग अरेंजमेंट पढ़ोगे आप तो आपको नजर आएगा वो क्या क्या होता है सवालों में, कैसे कैसे होता है, ठीक है ना, वो हमेशा आपको सर्कल नजर आएगा मजा वाला। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, क्वेश्चन नंबर सेवन। जल्दी से कीजिए बिकॉज समय हमारे पास बचा हुआ दस मिनट। दस मिनट में और हम लोग कम से कम तीन चार सवाल कर लें फटाफट। चलें जल्दी से क्वेश्चन नंबर टेन मैं चाहता हूं कि आप लोग फटाफट सॉल्व करें और बताएं क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर क्या होगा। N is the maternal uncle of, यहां पे पूछा गया है M। N is the maternal uncle of, यहां पे पूछा गया है M, मतलब कि वो चाहता है कि चाचा जी होने चाहिए भाई, जो N होने चाहिए वो चाचा जी होने चाहिए। तो फटाफट एक बार चेक कीजिए कि N जो है चाचा जी हैं या नहीं है। अभी रिवर्स वाले को भी फाड़ेंगे भाई अपन, रिवर्स वाला भी धुनाएगा, रिवर्स वाला भी कुटाएगा, सब रिवर्स वाले को भी बर्बाद करेंगे अपन ऐसे ही कल के क्लास में। आज नहीं हो पाएगा ना, कल के क्लास में सीखेंगे अपन reverse blood relation, reverse coded blood relation को भी कैसे बर्बाद करना है वो अपन कल सीखेंगे, ठीक है। हाँ जल्दी से अभी अभी एक दो अभी बहुत और कुछ बातें हमें सीखनी है। अभी अभी हम वो वाले सवाल कराने वाले हैं जिस सवाल में कि हमें देखना है कि भाई अगर मानो दो ऑप्शन फंस गया तो क्या करेंगे, ठीक है। अभी तो हम लोग एक ही लाइन में चले जा रहे हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे सवाल क्या पूछा गया। पूछा गया N is the maternal uncle of M, मतलब कि N और M में गैप कितना चाहिए, प्लस वन का चाहिए, और N क्या होना चाहिए, मेल होना चाहिए। दो डिमांड हमारे पास होनी चाहिए हमेशा। सवाल पढ़ने के बाद आपके दिमाग में दो डिमांड तुरंत क्रिएट हो जाना चाहिए, भाई क्या डिमांड होना चाहिए, पहला कि जो पहला एलिमेंट है उसका जेंडर क्या चाहिए, दूसरा कि दो, पहला और दूसरा एलिमेंट में भी गैप कितना चाहिए, तो भाई प्लस वन का चाहिए। N क्या होना चाहिए, मेल होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। Now N beta P, beta क्या रिप्रेजेंट कर रहा है भाई, brother, that means N is a male person. आगे बढ़ जाएंगे एकदम बिल्कुल आराम से आगे बढ़ेंगे। N माइनस यहाँ Y है, माइनस का मतलब सिस्टर है, मतलब कि यहाँ पे क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बाहर, बिकॉज N फीमेल है। N क्या है, फीमेल है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे N लास्ट में काटो, N लास्ट में काटो भैया, हस्बैंड है कहीं पे ऑप्शन में नहीं है, मतलब काट दो, छोड़ो ही मत। आगे बढ़ते हैं। N बीटा C फिर से यहाँ पे आ गया, दैट मींस कि N is again brother, that means again N is a male person. That means now we must observe that in most of the questions two option has been cancelled out just for the sake of just, just because of this, uh, uh, gender definition. And it used to be happen in the examination as well, because examiner used to prepare the question in that way. You can, if you are smart enough, you can uh, cancel out some options, you can be, uh, you know, a, a bit creative, uh, other than some students. बात समझ में आ रही है? ऐसे ऐसे मूव करना हमें। So option number A and D हमारे पास है, N से लेके M तक की बात करनी है। N जो होना चाहिए मैटरनल अंकल होना चाहिए, मतलब प्लस वन का आउटपुट होना चाहिए N और M में। स्टार्ट करते हैं। बीटा का मतलब बताया गया ब्रदर मतलब जीरो, माइनस का मतलब बताया गया सिस्टर मतलब जीरो, आगे बढ़ते हैं प्लस का मतलब बताया गया मदर दैट इज प्लस वन, समझ रहे हैं, मतलब ऐसे ही। और अब बताया गया माइनस का मतलब बताया गया sister that is zero, that means the output we are getting is plus one. But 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 we will check here option number D as well. Option number D कहता है बीटा का मतलब बताया गया ब्रदर दैट इज जीरो, प्लस का मतलब बताया गया mother that is plus one, and star का मतलब बताया गया father that is again plus one. So of course ये तो कंफर्म है कि भाई साहब ऑप्शन नंबर डी तो आंसर नहीं होगा, because we are getting two gap here, plus two we are getting, plus two मिलेगा तो भैया बाहर निकालो। अब बचा हमारे पास ऑप्शन नंबर ए और none this, so we are we can we can go with this option number A. और अगर आपको थोड़ा सा भी टाइम है, समय है, तुरंत चेक कर लो यहाँ पे ठीक है, तुरंत चेक कर लो यहां पे कि क्या हो रहा है। क्लियर है, option number is the correct answer. Let's move forward. अब सवाल का प्रेजेंटेशन थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल में रखा गया है, एक्सप्रेशन आपके पास ऊपर है, ठीक है, ठीक है। क्या ऑप्शन नंबर ए ड्रॉ करना है? नहीं, option number A clear, A clear है यार, चेक करना है चेक कर लो। <laughs> अगर पैटर्नल अंकल बोला होता तो वही बोल रहा हूं मैं, अगर आपको डाउट है ना मैटरनल पैटर्नल या मैटरनल पैटर्नल का अगर डाउट हो रहा है तुरंत ड्रॉ कर लो ना इसको, एक ही ऑप्शन ड्रॉ करना है ना। फिर भी अगर आपको, अगर जैसे हम यहाँ सॉल्व कर रहे हैं सवाल को, तो हम हार्डली कितना सेकंड खर्च कर रहे हैं, पांच सेकंड। हम पांच सेकंड में कहीं ना कहीं सवाल को धाराशाही कर पा रहे हैं। अगर आप एक एक्सप्रेशन को ड्रॉ भी करोगे तो पांच सेकंड और खर्च हो जाएगा, दस सेकंड। आप जिस आंसर, जिसको आप आंसर लेके आए हो, आप चाहते हो कि नहीं मैं इसे चेक करना चाहती हूं या चाहता हूं कि भाई साहब ये करेक्ट है कि नहीं है, तो उसको ड्रॉ कर लो फटाक से, खत्म हो जाएगा सवाल, और भी एक्यूरेट, कोई इशू नहीं है। हाँ देखो, अब जो लिमिटेशंस, जो अब देखो कोई भी अगर तरीका बताया जाता है उसमें ये चीज कुछ ना कुछ तो लिमिटेशंस होंगी, जो लिमिटेशंस मैं बता रहा हूं मैं आपको वो भी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हाँ, ऐसा नहीं कि मतलब मैं भगवान हूं, मैं जो दे दिया मतलब उसके बाद कुछ आंख बंद करके एकदम पट्टी मार के तुम जो फायरिंग करते रहना तब भी नहीं, नहीं भाई निशाना तो लगाना पड़ेगा, ऑब्जर्वेशन तो रखनी पड़ेगी। दस पचास हो चुका है समय, सॉरी ग्यारह पचास हो चुका है समय, बिल्कुल नहीं है, तो एक सवाल करेंगे फिर होमवर्क दे देंगे आपको और फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। होमवर्क के लिए बिल्कुल तैयार रहना। टी क्रॉस आर, इस एक्सप्रेशन में बताइए कि टी एस से कैसे संबंधित है, तो मतलब टी का जेंडर क्या होना चाहिए पहले ये तय करते हैं। टी क्रॉस आर का मतलब है, टी क्रॉस आर का मतलब होगा T is the sister, that means T is a female. तो यहां जैसे ही टी फीमेल पाई गई, जैसे ही टी यहां पे फीमेल पाई गई, टी, अ, क्या पाई गई, फीमेल पाई गई, तो जैसे ही टी फीमेल है दैट मींस कि ऑप्शन कभी भी ऑप्शन नंबर डी तो आंसर नहीं हो पाएगा ना। In that case we can not, we can not go for option number D as the correct answer. The second thing is, the second thing is कि टी और एस में हम गैप फाइंड कर लेंगे। तो भाई टी से अब एस की तरफ जाएंगे अगर, तो यहाँ पे इंटू है, इंटू मतलब सिस्टर है मतलब जीरो है, प्लस मतलब क्या हो जाएगा यहाँ ब्रदर दैट इज जीरो है, डिवीजन का मतलब बताया गया यहाँ पे सन that is minus one. That means कि the gap we are getting, uh, between T and S is minus one. We are getting minus one as the output. Hence, we cannot say that, uh, mother can be the answer, or you can say, uh, aunt can be the answer, or sister can be the answer. The answer will be none of this. ठीक है, अब यहां पे हमारे पास आउटपुट क्या निकला, माइनस वन निकला, और यहां पे जो आंसर्स गिवन है वो सारे के सारे या तो जीरो आउटपुट वाले थे, सिस्टर जो है उसमें डिमांड होगी कि gap must be the zero, mother है that means the gap must be zero plus one, aunt अगर है तो the gap must be plus one, and uncle तो पहले कट चुके हैं बेचारे, अंकल का तो सॉरी अंकल कट चुके हैं, अंकल का कुछ नहीं, तो अंकल कट चुके हैं पहले ही। अब बचा के हमारे पास नन ऑफ दिस, तो नन ऑफ दिस हम आंसर कर देंगे यहाँ पे। So this is the smart work we are doing here, right. So अभी वही बोल रहा हूँ आपको, बहुत सारा टेस्टिंग करने मिलेगा अभी आने वाले सवालों में।
हाँ बस बने रहो भैया, बने रहो, अभी बहुत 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 आगे आसमां छूना है अभी भैया, आग लगाने वाले अपन, समझे? हाँ देख रहे हो, लॉकडाउन में भी हम लोग की बैंड बजी पड़ी है, जस्ट बिकॉज की will have to do everything, मतलब सभी सारा काम करना पड़ता है। कोई बात नहीं, चलिए आगे बढ़ते हैं। सो आगे बढ़ने से पहले मैं चाहता हूं कि कुछ सवाल आप <laughs> ठीक है फैमिली ट्री, अब देखो इसी को बोलते हैं, मतलब समझ रहे हो, अगर आपने पिछला सेशन किया है, अगर इससे पहले वाले क्लासेस किए हो, उसके बाद भी तुम अगर ये कह रहे हो कि सर इसको फैमिली ट्री बना के भी दिखा दो, तो तुमसे बड़ा पापी इंसान कोई नहीं है, समझ रहे हो, एकदम कतई जहर वाला पापी। क्योंकि भाई एक्सप्रेशन को यहां पे इंस्ट्रक्शन के नाम, नाम पे तोल के अपन फैमिली ट्री तो ड्रॉ कर ही सकते हैं, ठीक है। So that is very easy thing यार। अगर चलो कष्ट होगा तो मैं बता दूंगा, फिलहाल एक बार कोशिश जरूर कीजिएगा, बिकॉज समय नहीं है तो मैं ड्रॉ करने जाऊंगा भी तो समय नहीं बचेगा। तो एक काम करते हैं, अ, पहले तो आप इन सवालों को स्क्रीनशॉट लीजिए। फिलहाल सवाल नंबर नाइन जो आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है फिलहाल अभी, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से। एक दो तीन चार पांच, स्क्रीनशॉट ले लिया, ठीक है। जो बच्चे इसे ऑफलाइन देख रहे हैं उनका भी कर्तव्य बनता है कि इन सवालों को होमवर्क में, होमवर्क के तौर पर मैं सवाल दे रहा हूँ, सवाल नंबर नौ दस ग्यारह बारह जो भी आ गया है, इन सवालों को आप क्या करना है, हमें इस कमेंट बॉक्स में, सेशन के कमेंट बॉक्स में जाके जरूर कमेंट कीजिएगा कि सेशन कैसा लग रहा है आपको, और साथ ही साथ इन सवालों के आंसर्स क्या हैं, ठीक है। दोनों बातों को आपको कमेंट करना है, जो बच्चे ऑनलाइन देख रहे हैं, जो बच्चे ऑफलाइन देख रहे हैं। और हाँ, सेशन को जरूर आपको कहीं ना कहीं लाइक और शेयर करते रहना, because I too need some crowd here, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन आपके स्क्रीन पे है, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। अच्छा दीपक, दीपक तिवारी, अच्छा <laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके स्क्रीन पे है, जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए और इन सवालों को जरूर आप कमेंट बॉक्स में डालिए कि भैया कमेंट कीजिए, बताइए सवाल का उत्तर जो है वो क्या है और सेशन कैसे चल रहे हैं, आपको सब अच्छा लग रहा है, सब मज़ा आ रहा है। और ये भी बताइए कि आपने अब तक कितने लोगों से शेयर नहीं किया है, मतलब जैसे थैंक यू बोलते हैं आप सर बहुत अच्छा लग रहा है। चलो अब इस बार एक काम करता हूँ मैं, एक रूल बनाते हैं, कोई ये नहीं बोलेगा कैसा लग रहा है, बस आप दो तीन दोस्तों में शेयर कर दो यार, कम से कम हर एक इंसान अगर दो तीन दोस्तों में शेयर करेगा, समझ रहे हो, मतलब कितना मजा आएगा, मतलब फिर क्राउड कितना मजा आएगा और फिर मुझे और कितना मजा आएगा एक्सपेरिमेंट करने में कि हाँ नया क्या कर सकते हो और सवालों के साथ कैसे खेल सकते हैं। तो ये आपका सवाल नंबर बारह आपके सवाल स्क्रीन पे है और फटाफट इस सवाल को भी स्क्रीनशॉट लीजिए और आगे बढ़ते हैं। सो, आज है I think twenty ninth of April, right? मैं अगर गलत नहीं हूं तो ट्वेंटी नाइन्थ है या थर्टीएथ है? ट्वेंटी नाइन्थ है, ठीक है। चलिए आंसर नहीं निकालना है भाई, कुछ लोग तो बिल्कुल आंसर ही अभी अभी मनोज दास न्यू बैच का जो टाइम है वो टाइम अभी मैं नहीं बोल सकता अभी फिलहाल, बिकॉज वो आ, <laughs> अभी डायलेमा है उसमें भी डिस्कस करेंगे अपन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये जरूर बताऊंगा मैं कि भाई आपको अगर कुछ भी अभी लेना है ना, अगर मान लो आपके हमारे Adda247 से any product you want, that means कि आपको महापैक लेना है, आपको लाइव क्लासेस लेनी है, आपको टेस्ट सीरीज करना है, video courses, e books, whatever, you can easily avail that, because अभी uh, काफ़ी अच्छा ऑफर चल रहा है यहाँ पे। और ऑफकोर्स आप मेरा कोड इस्तेमाल कर सकते हो U one double eight, and this will enhance and you can you can say the maximise your discount always, ठीक है। ये कोड हमेशा दिमाग में चिपका लो, यू वन डबल एट, कुछ भी खरीदो ये कोड लगा देना, हमेशा मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। और बाकी ठीक है, Adda247 डॉट कॉम पे जाना है, बाकी आपको सब पता है, आप लोग रेगुलर स्टूडेंट हैं, सब मालूम है आपको। Thank you so much. और जो बच्चे लाइक नहीं किया लाइक कर देना भाई, और लाइक करते हुए निकलना कोई बड़ी बात नहीं है। मे आई गो आउट करके कम से कम निकल जाओ, है ना, या फिर बाय बाय कहते समय लाइक कर देना, और शेयर जरूर करें दोस्तों में, अपने दोस्तों को माउथ माउथ टू माउथ बताएं, या फिर एटलीस्ट आप अपने सोशल मीडिया शेयर करें, और कमेंट जरूर करें आंसर्स क्या है सवालों के और कैसे चल रहा है सेशन। और thank you so much, bye bye, take care, study well. मिलते हैं कल हम लोग ठीक है ग्यारह बजे रिवर्स coded blood relation के साथ, और साथ ही साथ जो होमवर्क क्वेश्चन है उसको भी डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच. पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए और हमसे मिलते रहिए। Thank you so much, bye bye.